जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल Mission University पर। तो कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं बहुत मस्त होंगे। तो आज हम बात करने वाले हैं कोडिंग डिकोडिंग के बारे में। पिछले वीडियो में हमने आपको पूरा बेसिक और एक और दो क्वेश्चन आपको अच्छे से समझाया था। उम्मीद करते हैं आपको पूरी बात समझ में आ चुकी होगी। तो इस वीडियो हम बात करने वाले हैं कुछ बेहतरीन क्वेश्चनों के बारे में जो आपके entrance exam के लिए बहुत उपयोगी होने वाले हैं। अगर वीडियो को ओपन कर चुके हैं तो चैनल को Subscribe कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। और हमारी पूरी टीम, जो सारी की सारी टीम Lucknow University में Selected है, वो एक बेस्ट फैकल्टी के द्वारा आपकी entrance exam की तैयार entrance exam की तैयारी कराई जा रही है, ठीक है। <clears throat> यानी आपके पास दिमाग है, आप सारे यूट्यूब पर सर्च कर लीजिएगा कि कौन सी टीम आपको बेहतर पढ़ा रही है। हम लोगों को आपको जो लेबल दे रहे हैं ये entrance exam से काफ़ी ज़्यादा है, मतलब क्योंकि अगर आप ज़्यादा पढ़े रहेंगे तो अगर उससे नीचे भी आता है तो आप कर ले जाएंगे। तो जो हमारी टीम है जो आपको पढ़ा रही है एकदम बेहतरीन तरीके, सॉलिड एकदम चीज़ पढ़ा रही है। तो चलते हैं, आप अपने हिसाब से डिसीजन लीजिए, ठीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करिए, इधर उधर भटकना नहीं है आप लोगों को। तो चलते हैं अपने क्वेश्चन के ऊपर, ठीक है। पिछले वीडियो में हमने बात की थी, क्वेश्चन हो गया था। सेकंड क्वेश्चन पे बात करते हैं। इस क्वेश्चन में क्या लिखा है? क्वेश्चन में लिखा है, यदि किसी सांकेतिक भाषा में हम्बल को N Z S G R J लिखा जाता है तो प्राउड को क्या लिखा जाएगा? P R O U D E को क्या लिखा जाएगा? ठीक है, उसी भाषा में क्या लिखा जाएगा? आप बेसिक बहुत अच्छी तरीके से समझ चुके हैं। अब आइए देखते हैं क्वेश्चन में क्या होगा, ठीक है। <clears throat> Humble लिखा है तो सबसे पहले आपको, अगर मैं बता चुका हूँ, बेर बार बार मैं बता रहा हूँ कि अगर आपको प्लेस वैल्यू नहीं याद होगी तो बहुत दिक्कत होने वाली है आपको। तो इसमें आइए हम्बल के देखते हैं। अगर एक दो चेक कर लीजिएगा बस, उतना में तो काफ़ी है। तो हम्बल जो होता है ये होता है आठ पर, इसमें का पहला देख लीजिएगा तो ये जो एन होता है चौदह, यानी कि आठ छः चौदह बढ़ा दिया गया। फिर यू होता है इक्कीस, यू कितना होता है इक्कीस, और जेड कितना होता है छब्बीस, यानी पाँच बढ़ा दिया गया है। फिर यानी कि फिर तीसरा चेक कर लीजिएगा, एम कितना होता है, एम होता है तेरह, एस कितना होता है उन्नीस। तो कुछ बात समझ में आई, यानी कि आठ छः चौदह, इक्कीस पाँच छब्बीस, उसके बाद तेरह और छः उन्नीस, यानी कि यहाँ पर क्या रिपीट हो रहा है, यहाँ पर रिपीट हो रहा है छः प्लस कर रहे हैं फिर प्लस पाँच कर रहे हैं, यानी कि पहले अक्षर में छः प्लस, दूसरे अक्षर में पाँच प्लस। तो इसमें यही करना है, पहले में छः प्लस कर देना है आपको, यानी कि पी जो होता है वो सोलह पर होता है, अगर इसमें छः करेंगे तो सोलह छः बाईस, बाईस पे क्या हो जाएगा वी। फिर दूसरे में कितना प्लस करना है पाँच, तो अट्ठारह पर होता है, अट्ठारह पाँच तेईस, यानी डब्लू, यानी ऑप्शन आपका एक बिल्कुल कट गया, बचे ऑप्शन तीन। फिर आपको छः ऐड करना है, तेरह छः उन्नीस, यानी कि ओ है ना, ओ है पंद्रह पर, ओ होता है पंद्रह पर, तो इसमें आप छः जोड़ेंगे तो पंद्रह छः इक्कीस, इक्कीस का मतलब यू, ऑप्शन आपका ये कट गया। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है, मैं कर क्या रहा हूँ, ठीक है। <clears throat> क्योंकि देखो पहले ऑप्शन में छः है, दूसरे में पाँच, तीसरे में छः, चौथे में फिर पाँच, ठीक है। तो जब मैंने तीन किया तो पहले में वी डब्ल्यू यू आ गया, तो ये ये चौथा ऑप्शन और तीसरा ऑप्शन तो कट ही गया, बचे दो, ठीक है। अब चौथे में आपको चौथे अक्षर में कितना ऐड करना, पाँच, तो इक्कीस पाँच छब्बीस, यानी कि जेड होना चाहिए। क्या होना चाहिए, चौथे स्थान पर जेड होना चाहिए। तो इसमें तो वाई है, यानी कि ऑप्शन आपका ए भी कट गया, ठीक है, ए कट गया तो ऑप्शन क्या होगा इसका, बी हो गया। ये क्वेश्चन अच्छे से समझ लीजिएगा, बस कोई दिक्कत नहीं है, और प्लेस वैल्यू आपको याद होनी चाहिए, ठीक है। बात समझ में आ गई, बढ़िया, आगे चलते हैं। यदि किसी सांकेतिक भाषा में मौत को N Q X V I लिखा जाता है तो उसी तो हर्ष को उसी भाषा में क्या लिखा जाएगा। आपको पहला रिलेशन इसमें पता करना है कि इसमें क्या रिलेशन चल रहा है, वो उसी रिलेशन से आपको इसमें आंसर बना देना है, ठीक है। आइए चलते हैं। लिखा क्या है, लिखा ये है कि एम एन, तो कितना प्लस हुआ, एम एम एन यानी एक प्लस हुआ, ओ ओ पी क्यू यानी दो प्लस हुआ, ठीक है। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही, बहुत बढ़िया। ओ में दो प्लस, पहले में एक प्लस, दूसरे में दो प्लस, तीसरे में यू है, यू यानी इक्कीस, इक्कीस और दो, यू जो होता है इक्कीस और एक्स जो होता है वो होता है चौबीस, यानी कि कितना ऐड हुआ है, इक्कीस तीन ऐड हुआ है, ठीक है। फिर चेक कर लीजिएगा, टी कितना है, टी है, टी है बीस और वी कितना बाईस, तो दो ऐड हुआ है। फिर एच आई एक ऐड हुआ, यानी कि पहले एक दो एक ऐड हुआ, दो ऐड हुआ, तीन ऐड हुआ, फिर दो ऐड हुआ, फिर एक ऐड हुआ। तो इसमें आपको क्या करना, पहले में एक ऐड कर देना है तो एच आई, ठीक है। सबसे पहले क्या आ जाएगा, आई आ जाएगा, ठीक है। क्या आ जाएगा, आई आ जाएगा, आई आ जाएगा, ठीक है। यानी कि इसमें अगर एक ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, आई। फिर इसमें आप दो ऐड करेंगे, ओ में दो ऐड करेंगे तो सत्रह हो जाएगा, यानी क्यू हो जाएगा, तो ऑप्शन आपका एक कट गया, यानी क्यू हो जाएगा। फिर इसमें आप तीन ऐड करेंगे तो सत्रह और तीन अट्ठारह और तीन इक्कीस, मतलब यू आ गया, तीनों ऑप्शन में मिल रहा है सेम। तो उसके बाद यू आपका आ गया, यानी आई ओ क्यू यू, ठीक है। उसके बाद आपको क्या ऐड करना है, दो ऐड करना है, यानी दो, एस में दो आप जोड़ेंगे तो कितना, इक्कीस हो जाएगा, यानी फिर यू हो जाएगा, यानी आपका ऑप्शन ये कट गया, ऑप्शन ये। अब इसमें भी यू डबल है, इसमें भी यू डबल है। अब आखिरी अक्षर से आप डिसाइड करेगा कि ऑप्शन कौन होगा, आंसर कौन होगा। तो इसमें ई है, ई के बाद क्या है, एफ आएगा, तो ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी एक ऐड करना था। यानी कि कहने का मतलब ये है कि जो रिलेशन इससे इसमें होगा वही रिलेशन जो है इससे जो आंसर में होगा उसमें होगा, ठीक है। सरल होते हैं, अगर आपको प्लेस वैल्यू याद हो तो आपका सवाल बहुत अच्छे से हो जाएगा, ठीक है। आइए चलते हैं तीसरे क्वेश्चन पर चलते हैं। यदि किसी सांकेतिक भाषा में ब्रांड को S T B P E लिखा जाता है तो O N I D A को उसी भाषा में क्या लिखा जाएगा? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आप ट्राई कर सकते हैं। और हम तो आपको बताएंगे, देखो आप जितना उसको करेंगे उतना ही आपको फ़ायदा होगा। हम तो बताने को सब बता दें, हम तो पेपर देने जाएंगे नहीं, पेपर में आप बैठेंगे, तो अगर आप क्वेश्चन करने की प्रैक्टिस कर लिए तो वहाँ आपको दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। वीडियो को लाइक और शेयर करते रहें, ठीक है। आइए चलते हैं, एक क्वेश्चन समझते हैं। क्या लिखा है, यदि ब्रांड को क्या लिखा जाता है, ब्रांड को लिखा जाता है सी टी बी पी, तो बी के बाद सी आ गया, प्लस एक कर दिया गया है। आर के बाद टी, यानी आर होता है अट्ठारह प्लस दो कर दिया गया है, इसमें प्लस एक, इसमें प्लस दो, यानी प्लस वन, फिर प्लस टू, उसके बाद क्या है ए बी, यानी प्लस वन, फिर एन एन एम पी, यानी प्लस दो, यही हो रहा है बस, ठीक है। डी के बाद ही फिर प्लस वन हो रहा है, यानी कि इसमें क्या हो रहा है, एक प्लस दो प्लस, फिर एक प्लस, फिर दो प्लस, फिर एक प्लस, ठीक है, यही कर देना है। सबसे पहले क्या करना है, आइए देखते हैं। ओ एन डी में सबसे पहले एक प्लस एम एन ओ, तो इस क्या हो जाएगा, पी हो जाएगा, क्या हो जाएगा, पी हो जाएगा, ठीक है, यानी पी, फिर दो प्लस तो कितना हो जाएगा, एन, तो चौदह दो सोलह यानी पी हो जाएगा, M N O P, double P, यानी कि ये तो आपका आंसर बिल्कुल गलत हो गया, ठीक है, ये वाला। उसके बाद एक प्लस फिर एक प्लस कर, प्लस करना है, तो आई, आई के बाद क्या होता है, आई होता है नो, आई जे, यानी कि जे होगा, इसमें भी मिल रहा है, इस तीनों में मिल रहा है, फिर जे हो जाएगा, यानी पी पी जे तीनों में मिल रहा है। फिर आपको दो प्लस करना है, यानी चार दो छः, छः पर क्या होता है, छः पर होता है एफ, यानी ऑप्शन आपका ये कट गया। अब ये दोनों आपके ऑप्शन बचे, ठीक है। उसके बाद फिर क्या करना है, एक प्लस करना है, यानी कि बी, यानी ऑप्शन डी क्या हो गया इसका, इसका ऑप्शन डी हो क्या हो गया, इसका डी ऑप्शन हो गया, यानी कि पहले में एक, दूसरे में दो, तीसरे में एक, तीसरे चौथे में दो, फिर तीसरे में एक, तो डी के बाद बी आ गया। अब अगर आपके पास प्रेजेंट ऑफ माइंड है तो आप लास्ट क्वेश्चन देखकर उसका आंसर कर सकते हैं कि यहाँ पर आप देख लिए, क्या देख लिए कि भाई साहब देखो डी के बाद ई हो रहा है, यानी एक बढ़ रहा है, तो ए के बाद बी किस में आ गया, इसमें आ गया, लेकिन देखो इसमें भी है, इसमें भी है, लेकिन आपको तेज कर आगे से करेंगे तो वो भी रहेगा, जैसे ऑप्शन अलग अलग हो, जैसे यहाँ पर बी सेम ना हो, बी सेम ना हो, अगर सारे जो वर्ड हैं लास्ट में या फिर पहले सेम ना हो तो आप केवल एक ही से चेक कर सकते हैं, आपको ऑप्शन सही होगा हंड्रेड परसेंट, ठीक है। बात समझ में आ गई, आइए आगे चलते हैं। तो आगे एक दो तीन, भाई साहब तीन क्वेश्चन बचे हैं, तो इसको आप लोग अच्छे से ट्राई करिए, ठीक है। आपकी कोडिंग जो डिकोडिंग है, कोडिंग और डिकोडिंग है, इससे ऊपर नहीं आने वाला है। भरोसा रखिए हमारी टीम पर और हम लोगों को पर, क्योंकि जो आप लोगों को पढ़ाया जा रहा है बहुत सॉलिड है, ठीक है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, अपने साथियों को ज़्यादा से ज़्यादा जोड़ें, ठीक है। आप अपने आपका चैनल है, आप लोगों के साथ साथ आपके दोस्तों का भी लाभ हो, ठीक है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।